नमस्कार दोस्तों, सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें हेल्थ डिपार्टमेंट में न्यू वैकेंसीज के बारे में जानकारी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है स्वास्थ्य विभाग में होगी तीस हज़ार पदों पर नियुक्ति। तो दोस्तों पूरा आर्टिकल मैं आपको यहाँ पर रीड करके बताने वाला हूँ। न्यूज़पेपर के माध्यम से ये जानकारी आपको यहाँ पे दी जा रही है। तो बिल्कुल यहाँ पे समय व्यर्थ यहाँ पे नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं अपनी जानकारी की ओर। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि कोरोना के संभावित तीसरे फेज से लड़ने के लिए अपर मुख्य सचिव सहित उच्चाधिकारियों के साथ बैठक कर कार्य योजना बनाई है। 2021 से 2022 में स्वास्थ्य विभाग द्वारा कुल लगभग तीस हजार नियुक्तियाँ विभिन्न पदों पर की जाएगी। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, इस क्रम में 6338 विशेषज्ञ एवं सामान्य चिकित्सक, 3270 आयुष चिकित्सक, जीएनएम एनएचएम के अंतर्गत यहाँ पे 4671 पद हैं और ANM के यहाँ पे जो कि एनएचएम के अंतर्गत है 9233 की नियुक्ति 15 सितंबर 2021 तक कर लेने को निर्देश बैठक में यहाँ पे दिया गया। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, अन्य विभिन्न पदों पर लगभग 7000 नियुक्ति की प्रक्रिया बिहार तकनीकी सेवा आयोग के माध्यम से पूरा करने का निर्देश दिया है। राज्य में मंगलवार तक 3 करोड़ से अधिक कोरोना की जांच हुई है। दूसरी तरफ यूनिसेफ ने 100 ऑक्सीजन कंस्ट्रक्टर स्वास्थ्य विभाग को प्राप्त हुआ है। तो बिल्कुल आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे, विभिन्न यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे पद हैं, जिसमें यहाँ पे 6338 विशेषज्ञ डॉक्टर्स के हैं और यहाँ पे जनरल डॉक्टर्स के भी हैं और 3270 आयुष चिकित्सक हैं और यहाँ पे एनएचएम के अंतर्गत जीएनएम के भी यहाँ पे वैकेंसी रहेंगी, जिसमें बीएससी नर्सिंग और जीएनएम कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। कुल मिला के यहाँ पे जो पद है 4671 रहेंगे और ANM के भी यहाँ पे वैकेंसी है। एनएचएम के अंतर्गत यहाँ पे 9233 यहाँ पे बंपर भर्ती यहाँ पे रिलीज़ की जाएंगी। और जो यहाँ पे जो नियुक्ति का आदेश है 15 सितंबर 2021 तक कर लेने का यहाँ पे निर्देश यहाँ पे बैठक में यहाँ पे दे दिया गया। अन्य जितने भी यहाँ पे विभिन्न पद हैं, लगभग यहाँ पे 7000 नियुक्ति यहाँ पे प्रक्रिया जो BTSC है, बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन, इनके माध्यम से पूरी यहाँ पे कर दी जाएगी। इसका निर्देश यहाँ पे दे दिया गया है।
तो दोस्तों बहुत ही अच्छी खुशखबरी की बात है कि यहाँ पे स्टाफ नर्सेज और डॉक्टर्स, मेडिकल ऑफिसर्स सभी के लिए यहाँ पे वैकेंसी है और भी जो अन्य पैरामेडिकल पद हैं उनको भी यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिया जाएगा। और अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है तीसरी लहर को लेकर तैयारी, तो इसको भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन को रीड कर लेते हैं। लिखा हुआ है स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि कोरोना के संभावित तीसरी लहर से बचाव के लिए राज्य के अस्पतालों में ऑक्सीजन की पर्याप्त उपलब्धता के लिए विभिन्न संयंत्र उपकरण एवं ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाने का निर्देश अधिकारियों को दिया गया है। सभी सीएचसी रेफरल अस्पताल एवं पीएचसी पर दो दो ऑक्सीजन कंस्ट्रक्टर एवं सभी अनुमंडलीय अस्पताल में दो दो बाईपैप मशीन इस माह में भेजे जाएंगे और करीब करीब चौवन अनुमंडल एवं जिला अस्पतालों में पीएसए प्लांट एवं सभी मेडिकल कॉलेज सह अस्पतालों में ऑक्सीजन टैंक अगले तीन महीनों में लगाना सुनिश्चित करने का भी निर्देश यहाँ पे दे दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे बैठक हुई है और बैठक में यहाँ पे निर्णय यहाँ पे लिया गया कि यहाँ पे सभी पदों को यहाँ पे भरा जाए। और जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पे हेडिंग में भी पढ़ा कि स्वास्थ्य विभाग में जो है तीस हज़ार पदों पर यहाँ पे नियुक्ति होगी और इन पदों को यहाँ पे जल्दी से जल्दी यहाँ पे भर दिया जाएगा। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा जरूर बताएं। उम्मीद करता हूँ कुछ ना कुछ जानकारी आपको यहाँ पर जरूर मिली होगी। बहुत ही अच्छी खुशखबरी की बात है। लाइक कर दें इस वीडियो को, इस मेहनत को लाइक जरूर करें, इस अपडेट को लाइक जरूर करना, अपने फ्रेंड्स लोगों को, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में सभी लोगों को इस वीडियो को शेयर आप लोग यहाँ पर जरूर करें। सभी लोग को बता दें कि ये वैकेंसीज जो है यहाँ पर रिलीज़ होंगी और बिहार राज्य में ये वैकेंसी को यहाँ पर रिलीज़ यहाँ पे किया जाएगा और बैठक में यहाँ पे निर्देश यहाँ पे दे दिए गए और जल्दी ही यहाँ पे वैकेंसीज को यहाँ पे फिल कर लिया जाएगा। शेयर जरूर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फ्रेंड्स लोगों में। और दोस्तों जैसे ये वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ होंगी मैं आपको यहाँ पे अपडेट प्रोवाइड कराऊंगा, वीडियो आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा, वीडियो में सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और इस वीडियो को आपको यहाँ पे मिस नहीं करना है। कोई भी जानकारी अब आपसे यहाँ पे छूटना नहीं चाहिए। अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आगे आपको वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक करें और इन वैकेंसीज की जानकारी इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.